बच्चों, कैसे हो? आज हम करेंगे कार्यपत्रिका ज़ीरो ज़ीरो नाइन। तिथि है सत्ताईस एक दो हज़ार दो, कक्षा पहली, दूसरा सप्ताह। विद्यार्थी का नाम जहाँ है, वहाँ आपको अपना नाम लिखना है। शिक्षक शिक्षिका का नाम है, वहाँ आपको अपने सर या मैडम का नाम लिखना है। विषय है थीम प्यारे फूल। ठीक है? नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वच्छ और खुश होंगे। बच्चों, आपने अपने आसपास बगीचे में तथा पार्क में विभिन्न प्रकार के फूल देखे होंगे। आइए आज हम सब मिलकर उन्हीं फूलों के, फूलों पर एक गीत गाते हैं। कितने कोमल, कितने सुंदर, प्यारे प्यारे फूल, गुलाब, कमल, गेंदा, चमेली, रंग बिरंगे फूल प्यारे फूल। अपनी मीठी सुगंध फैलाते, बगीचे को महकाते, फूल गर्मी सर्दी बारिश सहकर दुख में सदा मुस्कुराते। प्रकृति का वरदान है फूल, जन जन को पास बुलाते, फूल मुस्कुरा मुस्क, मुस्कान बिखेर कर अपने धारा को स्वर्ग बनाते, फूल मन को आनंद देकर जीवन में खुशियाँ लाते, फूल सदा रहो हंसते मुस्कुराते, यह जीवन का पाठ पढ़ते हुए फूल। ठीक है, ये हमने कविता पढ़ी। अब पहला, विविध फूलों के चित्र अपनी कॉपी में चिपकाइए या बनाइए और उनके नाम लिखिए। बच्चों, आपको इस पहले में प्रश्न में क्या करना है, या तो फूलों के चित्र बनाने हैं आपको या फिर चिपकाने हैं। ठीक है, दूसरा, फूलों को हम कैसे सुरक्षित रख सकते हैं, अपने अध्यापक अध्यापिका को बोलकर बताइए। फूलों को हम कैसे कैसे सही रख सकते हैं, उन्हें अच्छे से पानी दे सकते हैं, खाद दे सकते हैं और उन्हें ना तोड़कर ऐसे हम फूलों को सही रख सकते हैं। ठीक है, देखो, आओ बातचीत करें। प्यारे बच्चों, साथ दिए गए चित्र को ध्यान से देखिए, आपको क्या लगता है कि चित्र में दिख रहे बच्चे एक दूसरे से क्या बात कर रहे होंगे? अनुमान लगाइए। उनके स्वाद मतलब बातचीत को ऊंची आवाज़ में बोलिए और अपने अध्यापक अध्यापिका से बताइए। देखो, एक बच्चा है यहाँ पे, एक लड़की है, एक लड़का है। लड़का सेब खा रहा है और लड़की लड़की देख रही है कुछ कहकर। तो अब हमने अनुमान लगाया, लड़का तो बोल रहा है लड़की से, सीमा मुझे सेब बहुत पसंद है। फिर वो बोलती है लड़की, अच्छा रवि मुझे भी सेब बहुत पसंद है। हमने ये अनुमान लगाया, आप कुछ और भी अनुमान लगा सकते हैं और अपने सर या मैडम को बता सकते हैं। ठीक है बच्चों, अगर आपको ये वर्कशीट पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।